सरत रेड़ी का वो मामला है जिसको टीवी डिबेट से लेकर कोट में खुद अर्विन केजिवाल ने बताया है तो फिर जवाब दीजे कि उसने जितने ले इलेक्टोरल बॉंड्स का पैसा दिया वो आपका है आप लोगों ने ब्लाक मेल किया जिसके बाद उनको बाद में बेल भी मिल गई आपका इलेक्टोर बॉंड आपके अगर इसका में जवाब दूगा तो बाकी की बाते रखने देंगी और पूरा इंटरप्शन के बिना लेकिन कितनी देर ऐसा थोड़ी है कि आपके मन से चलेगा मेरा जब मन करेगा तब रोकूँगी पहले तो शरद रेड़ी एक लौता व्यक्ति नहीं जिसके बयान पर ये केस आधारित है पहली बार देखे बीच में बोलना शुरू हो गया मैं इसलिए जवाब ने देता य नवेंबर जैनुरी 2022 में आए तो मुझे बताई ये बॉंड का पैसा लिया और उसके बाद केस कर दिया है नहीं के खिलाव ऐसा बॉंड का पैसा दे रहता है और चौती बात में आपको बताना चाहता हूं कि ये सारे फैक्स जो है अंजना जी आपकी कोट से जादा कोट के करकिये और अगर ये पाट लिए अगर ये पाट लिए उसके लिए माला बचाव करें अंजना जी देखे मैंने उनके बीच में एक शवद नहीं आपका 40 सेकंड हो गया पर आपके सवाल के जवाब पहले दिया ना इन्होंने तो जवाब ही नहीं दिया अब जवाब ही नही करके एक साथ नहीं प्लीज प्लीज अब जो कहते हैं कि हाई कोट का ओरडर आया सुप्रीम कोट का ओर आया इस केस में उस केस में देखे आके हार हो गए तो सुप्रीम कोट ने मनी सिसोध्या को राहत देने से माना किया है सब्सक्राइब नहीं है नहीं लगाना वो छोड़िये लालू प्रसाइद पहली बार कन्विक 2013 में वो कन्विक्टिड है अब इनको पूछे इन्होंने मुझसे सरज रेडी का सवाथ पूछा लालू करफ है या नहीं है अंजना जी इसका स्पेसिफिक जवाब लिए जवाब इसका स्पेसिफिक जवाब लिए इसका स्वाल का जवाब लिए आपने सुन लिया इनके साथ करोड़ उन्हें क्यों लिए थे बीच में प्लीज मैं सब को बोले मैं पहले आपको पूछिए उरीजीत पटेल ने 2017 में भाजपा को चिट्थी लिखी उरीजीत पटेल जो अरे तो एवन साइकल की बॉंड क्यों ने लिए आपने कॉंग्रेस ने लिए आपने क्या कॉंग्रेस ने आम आदमी पार्टी ने उगवाई की क्या कनपटी पे बंदूग रखके बयान लिए लिए सवाल है ना इसका जवाब दीजेना कोट रहत क्यों नहीं दे रही यह तमाम बाते तो अर्विन केज़िवाल जी ने कौट में भी कहा है अंजना जी यह नया फैक्ट अंजना जी यह नया फैक्ट आया है इसके उपर अपर आपके साथ बत्तमीजी नहीं कर सकता मैं अपनी डिबेट की आदी हैं मैं आप से बात नहीं कर रहा हूं आप लोग प्लीज मुझे अड्रेस कीजिए तू खाके बैठा है तू चुपो जा या आप बोले तू तड़ा अच्छा नहीं लगता है देखें घर में बैट के लोग देखते हैं बच्चों के साथ देखते हैं समझना चाहते हैं क्या हो रहा है किस पार्टी की क्या इडियो हाँ उनको पता है वो कहते हैं कि आप लोग बत्तर हैं उनसे ये उनकी दलील होती है मुझे पता है आप लोगों के सवाल और जवाब मुझे आगे पढ़ने दीजिए जिए प्लीज शिजाज जी डून दू दू दिस महुआ माजी जी आपके पास आते हुए मेरा प्रशन से ये है कि मामला कोट का है कानूनी है पहले तो हेमन सोरेन जी ने गिरफ्तारी की बात देखते हैं उन्होंने खुद ही उस्तीफा दे दिया था अभी तक वर्क फ्रम होम तो सुना था वर्क फ्रम जेल भी चलेगा हटाईए उसको दूसरी बात अगर नेता पर भ्रश्टा तो लोगतंतर कैसे खत्रे में हैं जनता तुम बोलेगी हम तो वोट डालने जाते हैं हमारे वोट से ही डिसिशन आता है और यह लोग हमें उल्टा इस समझा रहे है कि लोगतंतर गडबड़न तो कहा हमारे वोट पर शक है इनको क्या ये स्ट्राटीजी ही घलत नहीं है दि और EDE की चापेबारी सिर्फ उनी निताओं के घर में होती है जो भाजपा में नहीं है जो भाजपा में चले जाते हैं उनका केस भी बंद हो जाता है या फिर डील दे दी जाती है इसलिए ये बात बार बार उट रहे हैं कि लोग तंत्र खत्रे में हैं अगर EDE, CBI वगरा पर क्या दबाव बनाया गया तो फिर उन पर EDE की कारवाई नहीं हुई अभी हमारे स्टेट में भी आपने देखा कि परिवार को तोड़कर ले जाया जा रहा है जिनने परिवार वाधी जने खान जा रहा है जरने ब्रश्टाचारी का जा रहा है वो जब पूरा देश देख रहा है कि किस तरह से डरा के धमका के जेल भेज के उनका बेल करा के कैसे उसके तुरंट बाद इतनी बड़ी बड़ी राशी करोडों की राशी भाजपा के पास जंदे के रूप में आ रही है यह तमाम जीज़ें जो सामने आई है इसी को लेकर यह माना ज हो रहा है वह बाइस्ट है वो लोगतंत्र के खिलाफ है यह संविदान का पालन यहां नहीं हो रहा है लेकिन महुआ जीज़ें अगर जिस से भाजपा आ गई तो पता नहीं इस देश का क्या होगा लेकिन महुआ जीज़ें एक चोटा सा सवाल आपसे और है क्योंकि वहां कार्ड नहीं है देखिए जब महिला सशक्तिकरन की बात होती है तो उन नेताओं की धनपत्निया भी उन महिलाओं के अंदर ही आती है लोग पड़ी लिखी है समझदार है राजनीती मेंनोंने हमेशा अपने पती का साथ दिया है तो अगर वो खुद अपना मोचा समालती है तो उसमें बुराई काहा है अगर एक डॉक्टर के घर में कोई बेटा या बेटी होती है वो डॉक्टर बन सकती है तो अगर कोई पॉलिटिसियन के घर में उनकी साथ धर्मी नहीं है और अगर वो आकर अपनी पीडा को वो सबसे अच्छी तरह से व्याट कर सकती है तो इस मंच पर आकर तरह की बाते करते है महिला सुषक्तिकरन की ये सारा देश देख रहा है कि महिला सुषचा की स्थिती क्या है इसलिए जब महिला है आ रहे हैं आपको पता होगा कि भाजपा कहती है कि हम Alrightya की सबसे बड़ी पाटी है आपको पता होगा कि हमारे स्टेट में भाजपा ने तीन महिलाओं को टिकट दिया है और तीनों महिला कॉंग्रेस राज़ाद और जामुमों की है जरकन मुक्ति मोचा की है उनकी इतनी बड़ी पार्टी में एक भी महिला नेतरी नहीं थी जिने टिकट दिया जा सके ठीक है जवाब लेते हैं यही हमारे सेना है कि जी जी महुआ जी जाते हैं कि आपको नहीं बताएंगे EDCBI के मामले में 14 पार्टी पेटिशन लेकर सुप्रीम कोट गई रिजेक्ट किया सुप्रीम कोट के चंडीगर वर्डिक को अपनाना है इसको नहीं अपनाना है सेलेक्टिव हो जाना है पर आप देखे मुझे पहले इसका जवाब देने जिए उसके बाद आपने उनको फ्री फ्लो दिया और में उजे दस सेकंड में इंटरा जनता भी देख रही है अंजना जी मैं इसके बाद यह कहते है इडी-CBI का मिस्यूज होता है 36 गड के चुनाव थे बुपेश बागेल को इडी गिरफ्तार करें CBI गिरफ्तार करें यह प्रेस कॉंफरेंस आम आदमी पार्टी ने किया तब इडी ठीक थी जब यह लोग नाच रहे तो पोस्टर लगा रहे थे केजरी वाल गिरफ्तार हो तब यह इडी ठीक थी जब सुप्रियाज शिनेत और अजय माकन प्रेस कॉंफरेंस कर रहे थे तब ठीक थी लोगतंतर बचाओ की बात करें ना बंगाल में कॉंगरेस कहती है लोगतंतर पर खत्रा ममतादीदी ने किया पंजाब में कहती है कहरा की गिरफ्तारी से खत्रा ह करला में कहती है कि विजयन ने खत्रे में डाला है और दिली में आकर ये लोग उनी के साथ लोगतंतर बचा रहे उसके बाद मैं आप से पूछा जाता हूं इन्होंने कहा महिलाओं के बारे में मौवा जी आपको तो पता है व्यक्तिकत रूप से मैंने आपके हमेशा सम्मा और बहुत आप से रिस्पेक कर से बात करता हूं ये संदेश खाली पर एक मुझे कॉंसॉलिडेटेटिट स्टैंड बताइए इंडिया लाइन्स का जिसमें शाजां को लगातार ममतादीन ने को एसेमली में जाकर डिफेंड किया खडगे जी ने का चोटी-मोटी घटना है सुप्रिया शिनेत ने 25 तारिकों कंगना रनौत और मंडी का अपमान किया अभी तक वो कल्परिट सामने नहीं आया किसने किया वो ट्वीट या पोस्ट और आज तक आपने एक शब्द नहीं बोला लाल सिंग जो आच साल की बच्ची के बलातकारी के साथ खड़ा था प्र फुल पटेल वाले पे जो नेकस्स पूरा भेला रहे के केस बंद है आपने CBI का कोई डॉक्यमेंट देखा ओफिशेल इस मामले में केस की यहरिंग सुन लीजिए 15 तारीक को है कोट की केस बंद कर सकती है इस मामले में एक नहीं 4 FIAR है और उस रिपोर्ट का जिसका हवाला देते ना उसमें यह कोट नहीं करते कि 3 FIAR में जान चल रही है यह इसलिए नहीं करते क्योंकि चगन बुझबल की केस 2013 में इन्होंने बंद कर वाई तब वो चगन बुझबल क्ली थे आज करप्ट हो गए और इसे लालू प्रसाद यादफ कंविक्टेड है